Hello everyone, welcome to my channel codestorywithMIK. तो आज अपने हीप यानी प्रायोरिटी क्यू के प्लेलिस्ट का वीडियो नंबर ट्वेंटी करने जा रहे हैं। Leetcode number six thirty two hard marked है, बट ये बहुत ही अच्छा प्रॉब्लम है। और इससे जस्ट पहले जो मैंने वीडियो बनाया था इसी हीप के प्लेलिस्ट में, वो था किस पर था? Leetcode नंबर वन फाइव ज़ीरो एट पर था, और वो प्रॉब्लम भी बहुत ही अच्छा था हीप का। ये कुछ ऐसे प्रॉब्लम्स हैं जो आपको एक्चुअली में हीप का रियल पावर बताता है, ठीक है। बहुत ही हेल्पफुल है ऐसे ऐसे प्रॉब्लम्स। Leetcode वन फाइव ज़ीरो एट वाला भी आप मेरा वीडियो देख सकते हो, और आज वाला वीडियो भी बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है, ठीक है। और you can visit this channel if you want to know about my life behind the scenes. Motivation के लिए कुछ चीज़ें मुझे बतानी थी। You can easily get good at any skill within number of days remaining in year two thousand twenty four. देखो टू थाउजेंड ट्वेंटी फोर खत्म होने अभी ज़्यादा दिन बचा नहीं है, ठीक है, बट इनफ है कि आप किसी भी स्किल में अच्छे हो सको, ठीक है। Go for it, start anything which you want to learn, enter two thousand twenty five with full confidence, ठीक है। Okay, smallest range covering elements from K, Leetcode number six thirty two. देखते हैं क्या बोलता है problem. You have K lists sorted integers, मतलब के लिस्ट दिए होंगे। जैसे यहाँ पे देखो तीन लिस्ट दे रखा है, एक दो तीन, मतलब के का वैल्यू तीन है, तीन लिस्ट दे रखा है, और सभी लोग खुद में सॉर्टेड है। देखो ये लिस्ट खुद में सॉर्टेड है, ये लिस्ट खुद में सॉर्टेड है, है ना, सारे लिस्ट खुद में ही सॉर्टेड है in non-decreasing order. Find the smallest range that includes at least one number from each of the k lists. At least one number from each of the k lists. एक smallest range आपको बताना है, ठीक है। We define the range a comma b is smaller than range c comma d अगर b minus a, मतलब इसका जो रेंज है वो अगर छोटा हुआ, यानी कि b minus a is less than d minus c, इसका जो रेंज है d minus c से निकलेगा, ठीक है। और अगर ऐसा हो गया कि b minus a and d minus c equal निकल आया, ये और ये अगर इक्वल निकल आया, ठीक है, मान लेते हैं ये और ये निकल निकल आया, तो मेरे लिए ए कॉमा बी और सी कॉमा डी में छोटा रेंज कौन होगा? ए कॉमा बी होगा अगर ए लेस देन सी है तो, ठीक है। ये तभी होगा जब दोनों का रेंज का वो है ना डिफरेंस एकदम सेम होगा। बी माइनस ए या डी माइनस सी का अगर बराबर निकल आया तब मैं उसको छोटा रेंज मानूंगा जिसका पहला कंपोनेंट, जैसे ये ए जो है वो लेस देन सी है, ठीक है। ओके, तो प्रॉब्लम तो समझ में आ गया होगा। जैसे यहाँ पर देखो, इस एग्जांपल पर ध्यान से देखो, यहाँ पर ये लिस्ट है खुद में सॉर्टेड है, ये भी खुद में सॉर्टेड है, ये भी खुद में सॉर्टेड है, ठीक है। तो अगर मैं आपको बोलूँ कि भाई ज़ीरो से लेकर अगर मैं वन लाख ले लूँ या वन करोड़ ले लूँ, बहुत बड़ा नंबर ले लूँ, तो ये एक रेंज है, ऑब्वियस सी बात है, और इस रेंज में ये सारे नंबर एग्जिस्ट कर रहे होंगे, है ना। हर लिस्ट से कोई ना कोई नंबर एग्जिस्ट करेगा ही करेगा। जैसे देखो इस लिस्ट में ज़ीरो है, नाइन है, ट्वेल्व है, ट्वेंटी है, कोई भी एक एग्जिस्ट कर रहा है ना, मेरे लिए बात बन जाएगी। तो इस लिस्ट से ज़ीरो यहाँ पर एग्जिस्ट कर रहा है इस रेंज में, zero one two three four five six and so on, यहाँ तक इतने सारे नंबर्स है। फाइव भी एग्जिस्ट करेगा इसमें, इसमें कोई भी नंबर उठा लो, पंद्रह है वो इसमें एग्जिस्ट करेगा ही करेगा। बट मुझे इतना बड़ा रेंज नहीं चाहिए, मुझे सबसे छोटा रेंज चाहिए। तो देख लेते हैं, मान के चलते हैं आपने ले लिया चार से पाँच का आपने एक रेंज ले लिया, तो चार से पाँच के बीच में, या तो मान के चलते आपने चार से छः का रेंज ले लिया, ठीक है, चार से छः, तो चार से छः के रेंज में कौन कौन सा नंबर आया, चार आया, पाँच आया, छः आया, ठीक है। और हर लिस्ट से एक ना एक नंबर होना चाहिए इस रेंज में। देखते हैं इस लिस्ट में देखा जाए तो चार है, हाँ, तो लिस्ट नंबर पहला वाला लिस्ट तो कवर हो गया क्योंकि यहाँ पर चार है, ठीक है। इस लिस्ट में अगर देखा जाए तो इस लिस्ट में ज़ीरो है, नाइन है, ट्वेल्व है, ट्वेंटी है, कोई भी नंबर इस रेंज में एग्जिस्ट नहीं करता, तो ये मेरा वैलिड रेंज नहीं कहलाएगा, है ना। हर लिस्ट का एटलीस्ट एक नंबर तो होना चाहिए इस रेंज में। तो सबसे छोटा रेंज जो मुझे दिख रहा है जिसमें इस हर लिस्ट से एक नंबर है, वो है आपका ट्वेंटी से ट्वेंटी फोर, क्योंकि देखो ट्वेंटी से ट्वेंटी फोर का जो रेंज है उसमें कौन कौन सा नंबर आ गया, twenty three and twenty four. देखो इसमें आपको ट्वेंटी फोर भी दिख गया, वो लिस्ट नंबर वन में है। आपको इसमें ट्वेंटी भी दिख गया, वो लिस्ट नंबर टू में है। आपको इसमें ट्वेंटी टू भी दिख गया जो कि लिस्ट नंबर थ्री में है। तो सारे लिस्ट का एटलीस्ट एक नंबर दिख गया आपको, मतलब ये रेंज वैलिड है और इससे छोटा रेंज आप नहीं ढूंढ पाओगे इस एग्जाम्पल में, ठीक है। तो आपको स्मॉलेस्ट रेंज निकाल के दिखाना है जिस रेंज में जितने भी नंबर्स हैं, ठीक है, उसमें एटलीस्ट हर एक लिस्ट का एक नंबर तो होना ही होना चाहिए, ठीक है। प्रॉब्लम समझ आ गया, प्रॉब्लम अच्छा भी है, प्रॉब्लम स्टेटमेंट भी काफ़ी सही है इसका। तो देखते हैं हमारा अप्रोच क्या हो सकता है। सबसे सिंपलेस्ट अगर मैं थॉट प्रोसेस लगाऊं इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए, सबसे नई अप्रोच जो मेरे मन में आया वो ये आया कि यार सबसे पहले तो क्या करो, इस पूरे एलिमेंट को उठाओ और सबको सॉर्ट करके एक मैंने वेक्टर में डाल दिया, मान के चलते हैं, ठीक है, चलो डाल दिया। और अब जितने भी पॉसिबल रेंजेस बन सकते हैं वो मैं बना लूँगा यहाँ से। जैसे मुझे ज़ीरो दिखा, ज़ीरो का मैंने फोर से एक रेंज बनाया, ज़ीरो से फोर एक रेंज बनाया, और मैं चेक कर लूँगा कि ज़ीरो से फोर के बीच में जो नंबर है, या फिर पहले मैं इस लिस्ट में जाऊँगा, इसके जितने भी नंबर्स हैं सारे नंबर को एक एक करके चेक करूँगा कि क्या वो इस रेंज में एग्जिस्ट करता है। देखते हैं, जैसे ये चार है, है ना, चार इस रेंज में एग्जिस्ट कर रहा है, येस, तो चलो ये वाला लिस्ट का तो हैप्पी है, ठीक है, ये वाला लिस्ट हैप्पी है। अब मैं इस लिस्ट में सारे नंबर्स पर जाऊँगा, इस पे ज़ीरो है, क्या वो ज़ीरो इस रेंज में एग्जिस्ट कर रहा है? येस कर रहा है, तो ये लिस्ट भी हैप्पी है, ठीक है। अब मैं यहाँ पर आता हूँ, फाइव, क्या वो इस रेंज में एग्जिस्ट कर रहा है? नहीं। एटीन, क्या वो इस रेंज में एग्जिस्ट कर रहा है? नहीं। ट्वेंटी टू, थर्टी, कोई नहीं एग्जिस्ट कर रहा है, मतलब ये रेंज गड़बड़ है। इस रेंज में list one and list two तो कवर हो गया, लिस्ट थ्री का कोई भी नंबर नहीं था, तो ज़ीरो कॉमा फोर भी मेरे लिए एक वैलिड रेंज नहीं हुआ। कोई बात नहीं, ज़ीरो को मैं फाइव से एक बार पेयरिंग करूँगा, तो मैंने दूसरा पेयर ये, ये वाला रेंज बना के देखा। अब मैं फिर से वही सेम कांड करूँगा, इसमें सारे नंबर्स पर जाऊँगा, चेक करूँगा कि क्या इस पर कोई भी एक नंबर इस रेंज में एग्जिस्ट कर रहा है, फिर यहाँ पर जाऊँगा, फिर यहाँ पर जाऊँगा। इसी तरह कोई भी एक मुझे ऐसा पेयर मिल गया जिसमें हर लिस्ट से कम से कम एक नंबर मिल के आ रहा है, तो मेरा वो आंसर होगा और मैं देख लूँगा कि मिनिमम रेंज कौन सा मिलता है। ठीक है, यहाँ तक क्लियर है। जैसे मान के चलते मैं ट्वेंटी पर, जैसे जीरो से मैंने फोर का ट्राई मारा, फाइव का ट्राई मारा, नाइन का ट्राई मारा एंड सो ऑन, सारे पेयर का ट्राई मारूंगा। फिर मान के चलते मैं ट्वेंटी पर हूँ अभी, ठीक है, अब ट्वेंटी का मैं सबसे ट्राई मार रहा हूँ। मान लेते हैं ट्वेंटी का अगर ट्वेंटी टू से ट्राई मारा तो ट्वेंटी से लेकर ट्वेंटी टू तक मैं बोल रहा हूँ, तो इसमें कौन कौन से नंबर आ जाएंगे, twenty, twenty one and twenty two. तो पहले मैं यहाँ पर आया, इसमें तो कोई भी वैसा नंबर नहीं है जो इस रेंज में हो, तब तो ये तो इसका पत्ता इधर ही कट गया। ठीक है, मान के चलते हैं कि आपने ट्वेंटी का ट्वेंटी सिक्स से चेक मारा, ठीक है, तो आप ये रेंज चेक कर रहे हो ट्वेंटी से ट्वेंटी सिक्स का, ये तो गया ट्वेंटी से ट्वेंटी सिक्स का। तो यहाँ पर एक नंबर मुझे दिख रहा है जो इस रेंज के बीच में आता है, बताओ तो कौन, ट्वेंटी फोर भी इस रेंज के बीच में आ रहा है, ट्वेंटी से ट्वेंटी सिक्स के बीच में, और ट्वेंटी सिक्स भी इस रेंज के बीच में आ रहा है, मतलब ये वैलिड है, मतलब दिस लिस्ट इज़ हैप्पी। अब मैं यहाँ पर आऊँगा, देखूंगा हाँ ट्वेंटी है यहाँ पर जो एग्जिस्ट करता है, तो ये लिस्ट भी हैप्पी है। इस पर देखते हैं, इस पर ट्वेंटी टू है जो कि इस लिस्ट में एग्जिस्ट करता है, तो ये भी लिस्ट हैप्पी है। तो देखो तीनों लिस्ट हैप्पी हो गए, मतलब ये मेरा एक वैलिड रेंज है ट्वेंटी से ट्वेंटी सिक्स। बट क्या और छोटा रेंज मिल सकता है मुझे? देखते हैं ट्वेंटी से ट्वेंटी सिक्स का रेंज का डिफरेंस निकाल लेते हैं, छब्बीस माइनस बीस, यानी कि इस रेंज का जो डिफरेंस है वो छः है, मतलब छः लेंथ का रेंज है ये। ठीक है, तो बट मैं देखता हूँ कि मुझे और बढ़िया रेंज और छोटा रेंज मिल सकता है क्या? हाँ मिल सकता है। अगर आप ट्वेंटी और ट्वेंटी फोर को चेक मारते, ट्वेंटी कॉमा ट्वेंटी फोर को चेक मारते हैं, तो देखो इसमें ट्वेंटी फोर भी अवेलेबल है, तो लिस्ट नंबर वन हैप्पी हो गया, ट्वेंटी भी अवेलेबल है तो लिस्ट नंबर टू हैप्पी हो गया, और क्या ट्वेंटी फोर है तो अच्छा ट्वेंटी से ट्वेंटी फोर के बीच में कौन कौन सा नंबर है, इक्कीस बाईस तेईस चौबीस, इसमें बाईस है, यहाँ पर बाईस है देखो। ठीक है, यहाँ तक क्लियर है, तो ये भी लिस्ट हैप्पी हो गया। तो ट्वेंटी से ट्वेंटी फोर मुझे रेंज मिला। अब इस रेंज का लेंथ निकालते हैं, कितना होगा, ट्वेंटी फोर माइनस ट्वेंटी करोगे तो कितना आएगा, चार आएगा, जो कि इससे छोटा है। तो ऑब्वियस है मुझे एक बेटर रेंज मिल चुका है। कौन में है वो रेंज, ट्वेंटी से ट्वेंटी फोर। इसी तरह मैं सारे पॉसिबल रेंजेस को चेक करूंगा, जो मुझे बेस्ट लगेगा वो मैं आंसर निकाल दूंगा। ठीक है, बट ये बहुत स्लो सोल्यूशन है। रीज़न क्या है कि सबसे पहले तो भाई आपने पूरे एलिमेंट्स को उठाया और उन लोगों को एक बड़े लिस्ट में डाला और ऐसा डाला कि वो सॉर्टेड फैशन में जाए। चलो ठीक है, यहाँ तक तो ठीक है, आपने उसको सारे सॉर्टेड लिस्ट को मर्ज कर दिया एक वेक्टर में। ठीक है, उसके बाद एक और प्रॉब्लम क्या हुई कि आप एक एक एलिमेंट को पकड़ रहे हो और हर किसी से पेयरिंग कर रहे हो। ठीक है, तो कितने पेयर निकल के आ सकते हैं, एन स्क्वायर पेयर निकल के आ सकते हैं अगर इसमें टोटल एन एलिमेंट्स हुए तो। और वो तो ठीक है, पेयर निकाल लिया, फिर क्या कर रहे हो, हर एक एलिमेंट को यहाँ से चेक मार रहे हो हर लिस्ट में जा जाके कि क्या तुम लोग में से कोई भी एलिमेंट है जो उस पेयर के, जो उस पेयर रेंज के बीच में आता है, फिर इस लिस्ट को चेक मार रहे हो, फिर इस लिस्ट को चेक मार रहे हो। ठीक है, तो ये बहुत ही स्लो सोल्यूशन है, बहुत ही स्लो। ठीक है, बट डेफिनेटली ब्रूट फोर्स आपको ट्राई करना चाहिए इसका कोड। ठीक है, आपको डेफिनेटली ट्राई करना चाहिए। I would encourage you to write the brute force code of this approach. बहुत ईजी अप्रोच है लेकिन, है ना, सिंपल है, सारे एलिमेंट्स को एक जगह यहाँ पर डाल दो ठीक है, और ये सॉर्टेड फैशन में डालना और हर एक पॉसिबल पेयर को यहाँ से निकालना। जो भी पेयर आप निकाल के लाते हो, मान लेते हैं ए कॉमा बी निकाला आपने, उसके बाद इस लिस्ट पे जाओ, है ना, एक एक करके सारे लिस्ट में जाओ। अगर ये हैप्पी हो गया, ये हैप्पी हो गया, तीनों हैप्पी हो गया, तो एक वैलिड आंसर होगा। इसको स्टोर कर लो और मिनिमम रेंज का ट्रैक रखते रहना कि कौन सा मुझे मिनिमम रेंज मिला है। यहाँ तक क्लियर है। ये ब्रूट फोर्स अप्रोच था जो कि बहुत लोग जनरली नहीं बताते हैं इतने डिटेल में, बट मैं चाहता हूँ कि आपको ब्रूट फोर्स भी आना चाहिए। ये सिंपलेस्ट थॉट प्रोसेस वाला अप्रोच है अपना, एकदम नई अप्रोच, सबसे बेसिक अप्रोच, ठीक है। तो अब आते हैं कि भाई इसमें तो ये तो बड़ा स्लो सोल्यूशन निकल कर आ गया, इसको इम्प्रूव कैसे कर सकते हैं फर्दर। देखो आपने नोटिस किया प्रॉब्लम में दे रखा है कि सारे लिस्ट खुद में ही सॉर्टेड है, हमने इस फैक्ट का इस्तेमाल ही नहीं किया, हमने इस फैक्ट का बेनिफिट ही नहीं उठाया, ठीक है। तो क्यों दिया हुआ था सॉर्टेड, कुछ तो कारण रहा होगा ना उसका, ठीक है, उसका फ़ायदा उठाते हैं, देखते हैं कि कैसे इंप्रूव कर सकते हैं। तो यही हमारा इनपुट था, इसी इनपुट से समझने की कोशिश करते हैं। अब देखो मैं आगे बढ़ने से पहले एक बड़ा सिंपल सा मैं आपसे सवाल पूछना चाहता हूँ। मान के चलते हैं मैं आपको, अ, मान के चलते हैं मैंने आपको तीन नंबर दिया, अ, फोर, अ, ज़ीरो फाइव दिया, मान के चलते हैं, एग्जाम्पल के तौर पे ले लो, एकदम out of the context example है। बट मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहता हूँ, अगर मैंने आपको ये तीन नंबर दिया और मैं आपको बोला कि भाई एक पेयर बना, एक रेंज बता A comma B such that उस रेंज में ना ये तीनों नंबर्स आने चाहिए, ठीक है। तो आपका सबसे पहला बेसिक इंस्टेंट क्या बोलेगा कि भाई अगर ये तीनों नंबर मुझे चाहिए तो इस तीनों नंबर का सबसे जो मिनिमम नंबर होगा ज़ीरो, उसको पिक कर लेंगे, वो लेफ्ट साइड का रेंज होगा, ए का वैल्यू ज़ीरो चुन लिया हमने, और जो मैक्सिमम नंबर होगा उसको मैं राइट साइड का रेंज ले लूँगा। मैक्सिमम नंबर कौन है, ये फाइव है, ज़ीरो से फाइव। तो इससे फ़ायदा क्या होगा कि ज़ीरो से फाइव ये मिनिमम था और ये मैक्सिमम एलिमेंट था। इसका फ़ायदा क्या हुआ कि मिनिमम से मैंने मैक्सिमम ने रेंज जो चुना उसमें बाकी के नंबर तो होंगे ही होंगे, है ना, ये ये फोर तो होगा ही होगा बीच में कहीं ना कहीं, क्योंकि मैंने मिनिमम ये चुना और मैक्सिमम ये चुना, पक्का ये फोर कहीं बीच में रहा होगा, ऑब्वियस सी बात है। तो इसलिए मैंने रेंज बनाने के लिए, बेस्ट रेंज बनाने के लिए मिनिमम कॉमा मैक्सिमम का रेंज बनाया। यहाँ तक क्लियर है। चाहे वो, ये तो मैंने आपको तीन नंबर दिया, और भी नंबर दे सकता था मैं आपको। मान के चलते मैंने आपको वन दे दिया, थ्री दे दिया, सेवन दे दिया, सिक्स दे दिया, टेन दे दिया। अब मैं आपको बोलता हूँ कि भाई एक रेंज बता जिसमें ये सारे नंबर्स हो, तो मैं मिनिमम उठा लूँगा। मिनिमम नंबर कौन है, वन है। मैक्सिमम नंबर कौन है, टेन है। इस रेंज में ये सारे एग्जिस्ट करेंगे, गारंटीड है। वन तो है ही, थ्री भी है, सेवन भी है, सिक्स भी है, टेन भी है। तो ये तो बड़ा बेसिक सा चीज़ था जो कि आपको पता होना चाहिए, ठीक है। तो इसको मैं हटा देता हूँ यहाँ से कि ये एक चीज़ तो समझ में आ गया कि मिनिमम और मैक्सिमम को उठा लिया जाए ना तो बड़ा फ़ायदा हो सकता है, मैं आराम से रेंज पता कर सकता हूँ, ठीक है। तो ज़रा सा ध्यान दो इस पर। एक काम करते हैं, इसको स्पेस बनाने के लिए इसको नीचे लिख देते हैं, इसको यहाँ लिख देते हैं। ये तीसरा लिस्ट मेरा यहाँ पर आ गया, ठीक है। मेरे पास टोटल तीन लिस्ट मिला है मुझे एग्जाम्पल में, ठीक है। अ, पहला लिस्ट है मेरा ये वाला, दूसरा ये, तीसरा ये, टोटल तीन लिस्ट है। ओके, तो अब एक चीज़ ध्यान दो, सबसे सेफ साइड अगर आपको खेलना है, सबसे सेफ साइड कि आपको तीनों लिस्ट के नंबर्स चाहिए, तीनों लिस्ट के नंबर चाहिए, तो एक काम करना मेरे भाई, तीनों लिस्ट का पहला नंबर उठा ले, चार उठा लिया, और ये दूसरा लिस्ट का ज़ीरो उठा लिया, तीसरा लिस्ट का पहला नंबर क्या है, पाँच उठा लिया, ठीक है। और इसको आप आराम से सॉर्ट कर दो, कोई फ़र्क नहीं पड़ता, इसको आप सॉर्ट कर दो या तो फिर नहीं, सॉर्ट मत करो, वरना क्योंकि आपको पता नहीं चलेगा ना। जैसे अभी देखो, अभी मैं आसानी से कह सकता हूँ कि ये वाला जो नंबर है ना, वो ज़ीरोथ वाले लिस्ट का नंबर है। ऑब्वियस सी बात है, ये इंडेक्स नंबर ज़ीरो है, index number one, index number two है, तीन लिस्ट है ना टोटल। तो मैं आराम से कह सकता हूँ बिना देखे कि ये ज़ीरोथ लिस्ट का पहला नंबर है, ये चार, ये फर्स्ट वाले लिस्ट का पहला नंबर है और ये सेकंड वाले लिस्ट का पहला नंबर है। तो ये जो इंडेक्स है वो क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, मैं यहाँ लिख देता हूँ कि ये जो इंडेक्स है वो लिस्ट रिप्रेजेंट कर रहा है कि कौन सा लिस्ट है वो, मतलब लिस्ट का इंडेक्स बता रहा है। Index number zero, sorry list number zero है ये, लिस्ट नंबर टू है, सॉरी वन है और ये लिस्ट नंबर टू है, ठीक है, ओके। और अभी मैं उसमें कौन-कौन एलिमेंट को पॉइंट कर रहा हूँ, एक इसको पॉइंट कर रहा हूँ, इसको पॉइंट कर रहा हूँ, इसको पॉइंट कर रहा हूँ, ठीक है। तो एक काम करते हैं ना, तीन पॉइंटर ही ले लेते हैं, यहाँ पर आई पॉइंटर ले लेते हैं, यहाँ जे पॉइंटर, यहाँ के पॉइंटर, और उन पॉइंटर्स को मैं यहाँ लिख देता हूँ। पॉइंटर से आप एलिमेंट भी तो एक्सेस कर ही सकते हो, आई जे के मैंने लिख दिया ऐसे ही, ठीक है। तो अभी के लिए वैल्यू लिख देते हैं, index number zero, index number one, sorry तीनों का ज़ीरो है ना स्टार्टिंग में, हाँ तीनों का ज़ीरो है, और उसका वैल्यू मैं यहाँ लिख देता हूँ ताकि ध्यान में रहे हमारे कि उसका वैल्यू क्या है। लिस्ट नंबर ज़ीरो का इंडेक्स नंबर ज़ीरो में कौन सा एलिमेंट है, फोर है, ये रहा, ठीक है। और लिस्ट नंबर वन का इंडेक्स नंबर ज़ीरो में कौन सा एलिमेंट है, ज़ीरो है, ठीक है। और लिस्ट नंबर टू का इंडेक्स नंबर ज़ीरो में कौन सा एलिमेंट है, फाइव है। तो एक काम करते हैं, यहाँ ज़ीरो, यहाँ इंडेक्स ना लिख के आई कॉमा जे कॉमा के ही लिख देते हैं ताकि कन्फ्यूजन ना हो, थोड़ा सा कन्फ्यूजन हो सकता है, इसीलिए मैं आई जे के ही लिख देता हूँ। और वो मैं आई जे के हम यहाँ से देख लेंगे, यहाँ तो क्लियर कट दिख ही रहा आपको, है ना, ठीक है। तो अभी जस्ट थोड़ी देर पहले मैंने आपको समझाया कि अगर मैं आपको नंबर्स दूँ, कुछ नंबर दे दिया मैंने आपको, दो तीन नंबर दे दिया, उसमें बेस्ट रेंज बताओ कैसे निकालोगे। अभी जस्ट आपने सीखा कि भाई मिनिमम एलिमेंट को और मैक्सिमम एलिमेंट को उठा के रेंज बना देंगे। तो यहाँ पर भी वही दिमाग लगाना, इधर भी वही दिमाग लगाओ कि मिनिमम एलिमेंट को उठा लो। मिनिमम कौन है भाई, मिनिमम है ज़ीरो, ये रहा। और मैक्सिमम एलिमेंट कौन है, मैक्सिमम एलिमेंट है फाइव। तो इसका रेंज बना लेना, इसके रेंज में देखो ध्यान दो, ये चार भी एग्जिस्ट कर रहा होगा, ये ज़ीरो भी एग्जिस्ट कर रहा है, ये फाइव भी एग्जिस्ट कर रहा होगा। और एक फ़ायदा क्या हो गया, तीनों लिस्ट के नंबर एग्जिस्ट कर रहे हैं। ये तीनों लिस्ट को है ना रिप्रेजेंट कर रहा है, ये लिस्ट नंबर ज़ीरो को रिप्रेजेंट कर रहा है, लिस्ट नंबर वन को रिप्रेजेंट कर रहा है, लिस्ट नंबर टू को रिप्रेजेंट कर रहा है, ठीक है। छोटा सा दिमाग लगाया, देखो उसी दिमाग को मैं यहाँ पर अप्लाई कर रहा हूँ कि मैंने यहाँ पर मिनिमम एलिमेंट को उठा लिया और मैक्सिमम एलिमेंट को उठा लिया, ठीक है।
यहाँ तक क्लियर? ओके, अब ठीक है, यहाँ तो समझ में आ रहा है, तो मैं यहाँ पर लिख के रख भी लेता हूँ कि मुझे एक मस्त सा रेंज मिला है ज़ीरो कॉमा फाइव, जिसमें ना तीनों एलिमेंट के, तीनों लिस्ट के एलिमेंट एग्जिस्ट करते हैं। ओके, और वो रेंज मुझे ये दिख रहा है कि ये ज़ीरो है और ये फाइव है। ओके, अब अगर मैं बोलूँ कि भाई लेकिन मुझे तो छोटा रेंज चाहिए और छोटा रेंज चाहिए, ठीक है, तो अगर मैं आपको बोलूँ भाई रेंज छोटा करना है तो ये बड़ा वाला जो है ना एलिमेंट, उसको छोटा करोगे तो दिक्कत हो जाएगा आपको। रीज़न क्या है कि मान के चलते हैं आपने इसको छोटा कर दिया, पाँच को छोटा करके आपने इसको चार बना दिया, पाँच तक था ना पहले ये, तो पाँच हटा के आपने ज़ीरो से चार कर दिया। इसमें प्रॉब्लम क्या है कि ज़ीरो से चार में तो देखो ये वाला लिस्ट तो पकड़ा जाएगा क्योंकि चार है यहाँ पर, ये भी लिस्ट पकड़ा जाएगा क्योंकि ज़ीरो है यहाँ पर, बट ये पाँच वाला नहीं पकड़ा पाएगा, है ना। पाँच याद करो क्योंकि आपने कम कर दिया ना, पाँच को हटा के चार कर दिया, तो ऑब्वियस है ये पाँच नहीं पकड़ा पाएगा। और इस पाँच के बाद जितने भी एलिमेंट्स है वो सारे नॉन डिक्रीजिंग, मतलब नॉन, सॉरी क्या कैसे सॉर्टेड है वो, नॉन डिक्रीजिंग ऑर्डर में सॉर्टेड है। तो ऑब्वियस ये बात है इस पाँच से वो आ, आगे के एलिमेंट बड़े ही होंगे, तो एनीवेज पॉसिबल ही नहीं हो पाएगा कि आप कभी भी ये इस लिस्ट को कभी भी पकड़ पाओ। तो हम, हमें क्या करना चाहिए, हमें जो, जो हमारा रेंज है उसका जो मैक्सिमम एलिमेंट था ना पाँच, हमें उसको अभी छेड़ना ही नहीं चाहिए, हमें उसको अभी छेड़ना ही नहीं चाहिए, क्योंकि उसको, क्योंकि रेंज को छोटा करने के चक्कर में अगर आपने इस पाँच को छेड़ के छोटा कर दिया तब आपका ये पाँच जिस लिस्ट को भी बिलोंग करता था ना उसका पत्ता ही कट जाएगा, क्योंकि उस लिस्ट का देखो ये पहला वैल्यू था, इसके बाद के वैल्यूज तो और भी बड़े होंगे, तो वो इस रेंज में आ ही नहीं पाएंगे कभी भी। ठीक है, यहाँ तक क्लियर हो गया। तो मैं क्या करूँगा ना, इस बड़े, ये जो मैक्सिमम नंबर है हमारे रेंज का, पाँचवा, पाँच नंबर जो है रेंज का जो मैक्सिमम है उसको मैं छूऊंगा ही नहीं, है ना, हमेशा छोटे वाले को छूऊंगा, ठीक है, लोवेस्ट वाले नंबर को। तो बताओ तो लोवेस्ट वाला नंबर जो था ज़ीरो, वो किस इंडेक्स को रिप्रेजेंट कर रहा है, जेथ वाले लिस्ट को रिप्रेजेंट कर रहा है। ठीक है, तो रेंज को छोटा करने के लिए मैं क्या करूँगा ना, इस पे शिफ्ट करूँगा, पाँच को तो लेफ्ट में नहीं घसका सकता, है ना। आप देखो भाई, आपको रेंज को छोटा करना था, पाँच से आप लेफ्ट नहीं जा सकते थे, चार या तीन में नहीं जा सकते थे, वो मैंने आपको बताया क्यों। तो बेस्ट क्या मैं ट्राई करूँगा कि मैं ज़ीरो को बड़ा करने की कोशिश करूँगा। ज़ीरो किस लिस्ट में है, ज़ीरो जेथ लिस्ट में है, सॉरी ज़ीरो फर्स्ट वाले लिस्ट में है, उसका जेथ इंडेक्स पर है। तो जेथ इंडेक्स को मैं एक आगे बढ़ाने की कोशिश करूँगा, ज़ीरो से थोड़ा बड़ा एलिमेंट लेने की कोशिश करूँगा। तो जे प्लस वन मैंने किया, तो देखो जे मेरा यहाँ पर आ गया है, और जेथ इंडेक्स में कौन सा एलिमेंट है, नाइन है, तो मैं यहाँ नाइन लिख देता हूँ। ठीक है, ओके। अब मैं फिर से वही काम करूँगा कि भाई इस पूरे लिस्ट में मुझे बताओ क्या रेंज होना चाहिए कि तीनों लिस्ट के नंबर आ जाए। तो मैं मिनिमम एलिमेंट चलूँगा, मिनिमम कौन है अभी देखो तो मिनिमम चार है, तो अब मेरा मिनिमम अपडेट हुआ।
अब मैक्सिमम कौन है? मैक्सिमम नाइन है, मेरा मैक्सिमम अपडेट हो गया, ठीक है। बट अब देखते ध्यान देते हैं कि ये जो रेंज है फोर कॉमा नाइन, इसका लेंथ कितना है? Nine minus four is equal to five. भाई पुराने वाले रेंज का भी तो लेंथ फाइव ही था, फाइव माइनस ज़ीरो फाइव था। तो अगर रेंज इक्वल होता तो मैंने क्या बोला था कि वो मेरा छोटा रेंज कहलाएगा जिसका पहला एलिमेंट, जैसे ये जीरो है और इसका पहला एलिमेंट फोर है, जिसका पहला एलिमेंट छोटा है वो मेरा छोटा रेंज कहलाएगा। तो मेरा अभी भी आंसर यही रहेगा जीरो कॉमा फाइव, ठीक है। ओके, तो फोर कॉमा नाइन को मैं कंसिडर नहीं करूँगा, यहाँ तक क्लियर है? ओके, अब फिर से वही करेंगे कि अभी मेरा रेंज मुझे फोर कॉमा नाइन दिखा था ना, मैं नाइन को नहीं छेड़ूंगा, ऑब्वियस सी बात है मैं नाइन को नहीं छेड़ूंगा, मैं हमेशा छोटे वाले नंबर को छेड़ूंगा, इधर शिफ्ट करने की कोशिश करूँगा, ठीक है। तो देख लेते हैं फोर जो था मेरा एलिमेंट वो किस इंडेक्स को, किस लिस्ट को रिप्रेजेंट कर रहा था, लिस्ट नंबर ज़ीरो को रिप्रेजेंट कर रहा था, उसका आईथ इंडेक्स को रिप्रेजेंट कर रहा था। तो आई को बढ़ाएंगे, अब आई को बढ़ाया मैंने और आई यहाँ पर आ गया, यहाँ तक क्लियर है। तो आई अब किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, टेंथ को, टेन को रिप्रेजेंट कर रहा है, ठीक है। अब आपके पास तीन एलिमेंट है, टेन नाइन फाइव, तीनों अपने अपने लिस्ट के हैं। ये लिस्ट नंबर ज़ीरो का नंबर है, लिस्ट नंबर वन का नंबर है, ये लिस्ट नंबर टू का नंबर है। इसमें मिनिमम कौन है, इसमें मिनिमम आपका फाइव है और इसमें मैक्सिमम कौन है, मैक्सिमम आपका टेन है। पाँच से टेन में ये तीनों नंबर एग्जिस्ट करेंगे, ऑब्वियस ये बात है, यहाँ तक क्लियर है। बट इसका भी रेंज देखो ना, फाइव से टेन, इसका भी रेंज पाँच ही है, ten minus five is equal to five. तो ऑब्वियस सी बात है छोटा अभी भी मैं इसी को मानूंगा, क्योंकि क्योंकि अगर रेंज सेम है तो पहला वाला एलिमेंट जो है वो छोटा है, zero is smaller than five, तो हम अभी भी इसको कंसिडर नहीं करेंगे अपने आंसर में, ठीक है। यहाँ तक क्लियर है। तो फिर से क्या करेंगे, पाँच जो मिनिमम एलिमेंट है, पाँच था ना मिनिमम एलिमेंट, केथ इंडेक्स में था, के को प्लस प्लस करेंगे तो के मेरा प्लस प्लस हो गया सेकंड वाले लिस्ट का, है ना। सेकंड वाले लिस्ट पे मैं गया, उसका केथ इंडेक्स है, उसका के को मैंने यहाँ ले आया। तो अब केथ इंडेक्स में कौन सा एलिमेंट है, अट्ठारह है ना, तो ठीक है पाँच को काट के मैंने अट्ठारह लिख दिया। अब बताओ कौन सा रेंज होगा, मिनिमम एलिमेंट कौन है, नाइन है, मैक्सिमम एलिमेंट कौन है, अट्ठारह है। भाई ये तो बहुत बड़ा रेंज हो गया, एटीन माइनस नाइन कितना हुआ, नाइन हो गया, बट इसका रेंज का वैल्यू पाँच था, तो अब वैसे बात है ये मेरा अच्छा आंसर नहीं है, इसको मैं नहीं लूँगा, ठीक है। फिर से क्या करूँगा, मिनिमम एलिमेंट को फिर से बढ़ाऊंगा। मिनिमम एलिमेंट नाइन था, इंडेक्स नंबर जे पर था, जे को मैं बढ़ाऊंगा। जे कौन से लिस्ट को रिप्रेजेंट कर रहा था, इंडेक्स नंबर वन को रिप्रेजेंट कर रहा था, वन वाले लिस्ट को रिप्रेजेंट कर रहा था, तो जे को मैंने बढ़ाया, जे यहाँ पर आ गया, यहाँ पर बारह है अब, यहाँ तक क्लियर है। Minimum element is ten, maximum element is eighteen. अच्छा देख लो यहाँ पर एक और बहुत बड़ा दर्द है हमारे पास, वो दर्द क्या है भाई, हर बार मिनिमम एलिमेंट निकालने के लिए आपको बार बार इटरेट करना पड़ रहा है इस अरे में। इस अरे का साइज़ कितना होगा बताओ तो, इस अरे का साइज़ कितना होगा, जितने नंबर ऑफ लिस्ट हैं, ये रहा एक लिस्ट, दो लिस्ट, तीन लिस्ट, टोटल अगर के लिस्ट हैं तो इसका साइज़ कितना होगा, के, ठीक है। तो बार बार मिनिमम एलिमेंट निकालने के लिए आप O of K times traversal कर रहे हो, बार बार आपको मिनिमम निकालना था इसमें, याद है।
तो आपने इसमें मिनिमम निकाल लिया और हाँ मैक्सिमम भी निकालना है, तो ओ ऑफ के टाइम्स में मैक्सिमम निकालोगे। तो मिनिमम टेन है और मैक्सिमम अट्ठारह है, ठीक है। अभी भी देखो रेंज बहुत बड़ा है, अठारह अठारह माइनस दस कितना होता है, आठ होता है, तो ये मेरा आइडियल आंसर नहीं है, ठीक है। तो ऑब्वियस है मिनिमम एलिमेंट को मैं फिर से बढ़ाने की कोशिश करूँगा। मिनिमम एलिमेंट किस लिस्ट में है, लिस्ट नंबर ज़ीरो में है, इंडेक्स क्या है, आई है, तो आई को प्लस प्लस कर दो। अब ये पंद्रह हो गया मेरा, है ना, इसको मैं कर देता हूँ पंद्रह। अब मेरा मिनिमम एलिमेंट कौन है, बारह है, और अब मेरा मैक्सिमम एलिमेंट कौन है, अट्ठारह है। अभी भी देखो रेंज बड़ा है, अठारह माइनस बारह छः होता है, तो इसको भी मैं कंसिडर नहीं करूँगा। तो अब फिर से मैं क्या करूँगा, जो मेरा मिनिमम एलिमेंट है उसके आगे बढ़ूँगा। मिनिमम एलिमेंट जे पॉइंटर है लिस्ट नंबर वन में, तो लिस्ट नंबर वन के पास मैं गया, इसका जे पॉइंटर को मैंने बड़ा किया, आगे बढ़ाया। अब आ गया बीस, जे अब बीस को पॉइंट कर रहा है। अभी मिनिमम एलिमेंट कौन है, पंद्रह। अभी मैक्सिमम एलिमेंट कौन है, बीस है। बीस माइनस पंद्रह कितना हुआ, रेंज इस पाँच, इसका भी रेंज पाँच था, बट ऑब्वियसली ये छोटा कहलाएगा क्योंकि इसका पहला एलिमेंट छोटा है। तो अभी भी मैं अपने आंसर को अपडेट नहीं कर रहा, ठीक है। बट अब मैं देखो मिनिमम एलिमेंट को बढ़ाऊंगा, फिर से कोशिश करूंगा रेंज और छोटा करने की। तो पंद्रह कौन से लिस्ट में है, जीरोथ लिस्ट में है, आईथ पॉइंटर पे है। आई को बढ़ाओ, आई यहाँ पर आ गया, चौबीस आ गया अब, है ना। तो आई अब किसको पॉइंट कर रहा है, चौबीस को पॉइंट कर रहा है। तो मैं यहाँ पर पंद्रह हटा के चौबीस लिख देता हूँ। अब मेरा मिनिमम एलिमेंट कौन है, अभी मेरा मिनिमम एलिमेंट है अट्ठारह, अभी मेरा मैक्सिमम एलिमेंट कौन है, चौबीस। अट्ठा चौबीस माइनस अट्ठारह छः होता है। अभी भी मुझे रेंज अच्छा नहीं मिला, मेरे पास ऑलरेडी पाँच साइज़ का रेंज है, पाँच माइनस ज़ीरो पाँच होता है, वो छोटा है, तो इसको भी मैं बेटर आंसर नहीं मानूंगा। अब मैं अट्ठारह मेरा मिनिमम एलिमेंट था, मैं इसको बढ़ाने की कोशिश करूँगा। अट्ठारह किस लिस्ट में है भाई, अट्ठारह है इन लिस्ट नंबर टू पे, इंडेक्स नंबर के पर, इंडेक्स के को बढ़ाया मैंने, के यहाँ पर आ गया, ये है बाईस, ठीक है। अब ये बाईस को पॉइंट कर रहा है, ठीक है, के जो है बाईस को पॉइंट कर रहा है। अभी मेरा मिनिमम एलिमेंट कौन है, अभी मेरा मिनिमम एलिमेंट बीस है, अभी मेरा मैक्सिमम एलिमेंट क्या है, चौबीस है। अभी रेंज निकालते हैं, चौबीस माइनस बीस कितना है, चार आ गया। अरे ये तो छोटा रेंज मिल गया, ये रेंज कितना था, पाँच माइनस जीरो पाँच था। ऑब्वियस होता है मुझे बेटर आंसर मिल गया, तो इसको ये जाए बाहर में, मेरा मुझे बेटर आंसर मिल गया है बीस से चौबीस, ठीक है। तो इसको मैंने स्टोर कर लिया, यहाँ तक क्लियर है, ओके। अभी देखना बड़ा इंपॉर्टेंट पार्ट आएगा, अभी बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट आएगा, ध्यान देना इस पर, ठीक है। अब मैं आगे और बढ़ूंगा, हो सकता है और छोटा रेंज मिल जाए, ठीक है। तो मेरा मिनिमम क्या था, बीस था, मैक्सिमम था चौबीस। तो अब बीस को मैं बढ़ाने की कोशिश करूंगा। अब देखो ध्यान दो, बीस किस लिस्ट को पॉइंट कर रहा है, लिस्ट नंबर वन को, है ना। और कौन सा इंडेक्स है, जेथ इंडेक्स है। जे को जैसे ही मैंने बढ़ाया, जे आउट ऑफ बाउंड हो गया, जे मेरा आउट ऑफ बाउंड हो गया। अब आउट ऑफ बाउंड होने का पता दिक्कत क्या है कि अब आप इस लिस्ट से कोई भी एलिमेंट नहीं ले सकते। बट मुझे बट प्रॉब्लम में क्या दे रखा है, हर लिस्ट से एक नंबर होना चाहिए, बट आप इस लिस्ट से आप कोई भी नंबर नहीं ले सकते, तो आपको एनीवेज पूरा वो लूप को ब्रेक करना पड़ेगा। आप रुक जाओ यहीं पर, कोई भी एक लिस्ट एंड हो जाता है मतलब अब आप आगे नहीं बढ़ सकते। यहाँ तक क्लियर है, और आपको आंसर मिल चुका होगा, देखो ट्वेंटी कॉमा ट्वेंटी फोर यही आपका आंसर है।
यहाँ तक क्लियर हो गया सब कुछ, ठीक है। बहुत ही अच्छा सोल्यूशन था देखा जाए तो, है ना। और हमने बड़ा बेसिक सा दिमाग लगाया कि भाई तीनों एलिमेंट का मिनिमम एलिमेंट यहाँ वाला चुन लो, उसके बाद धीरे धीरे रेंज कम करने की कोशिश करो, ठीक है। और रेंज कम करने की कोशिश कैसे कर रहे थे, मिनिमम वालों को ही आगे बढ़ा रहे थे, मैक्स को नहीं कम कर रहे थे। मैक्स को कम करने की वजह से क्या होता कि मैक्स जिस भी लिस्ट को बिलोंग करता है वो लिस्ट का पत्ता ही कट जाता, वो भी मैंने आपको समझा दिया, ठीक है। और गिवन एलिमेंट्स में रेंज कैसे पता करें, मिनिमम कॉमा मैक्सिमम चुन लो, उसका भी मैंने आपको रीज़न बताया था नीचे, ठीक है। यहाँ तक क्लियर है। तो ये भी सोल्यूशन अच्छा है, बट इसमें एक प्रॉब्लम क्या है ना, देखो यहाँ पर ध्यान दो, ये भी एक्सेप्ट हो जाएगा सोल्यूशन मोस्ट प्रोबेबली, क्योंकि कंस्ट्रेंट इतना भी स्ट्रांग नहीं है, ये एक्सेप्ट हो जाएगा। देखो तीन पॉइंटर हमने यहाँ लिया था, आई कॉमा जे कॉमा के लिया था, राइट, ठीक है। अब देखो, अब इसमें प्रॉब्लम एक क्या दिख रहा है मुझे कि भाई मैंने एक अरे लिया, इसका साइज़ कितना है अरे का, ओ ऑफ के। के क्यों है, क्योंकि भाई के लिस्ट था, के लिस्ट था तो के पॉइंटर्स थे, आई जे के, ठीक है। और हर बार आपको इस लिस्ट पर ट्रावर्सल करके मिनिमम और मैक्सिमम निकालना पड़ रहा था, मिनिमम और मैक्सिमम, है ना। तो मिनिमम और मैक्सिमम निकालने के लिए टाइम कितना लग रहा था, ओ ऑफ के। यहाँ तक क्लियर है। तो देखो आप सारे एलिमेंट पे इटरेट कर रहे हो ना, यहाँ पर आई कॉमा जे कॉमा के के मदद से सारे एलिमेंट पे इटरेट कर रहे हो, तो ओवरऑल एन एलिमेंट्स पे आप इटरेट मार रहे हो, मान के चलते total number of elements N है, ठीक है। और हर बार मिनिमम और मैक्सिमम निकालने के लिए आप इस पे इटरेट मार रहे हो जिसका साइज कितना है, के है, तो एन इंटू के आपका हो जाएगा टाइम कॉम्प्लेक्सिटी, ठीक है। तो बड़े आसानी से आप इस स्टोरी को, जो कहानी मैंने सुनाई है, इसको कोड में कन्वर्ट कर सकते हो बहुत आसानी से। मैं तो बोलूँगा वीडियो पॉज कर लो, बट स्टिल मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले मैंने क्या बोला कि याद करो टोटल के नंबर ऑफ लिस्ट्स हैं, तो मैंने एक वेक्टर बनाया था ना के साइज़ का, उसमें मैं क्या रख रहा था, तीनों पॉइंटर को रख रहा था जो कि एक एक एलिमेंट को पॉइंट कर रहे थे हर लिस्ट के। और स्टार्टिंग में याद करो तीनों पॉइंटर जीरो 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 को पॉइंट कर रहा था, जीरो इंडेक्स को, जीरो इंडेक्स को, जीरो इंडेक्स को। तो स्टार्टिंग में मैंने क्या किया, मान के चलते के के is equal to three दे रखा है, तीन लिस्ट है टोटल। तो स्टार्टिंग में याद करो मैंने ये तीनों इंडेक्स में जीरो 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 डाल दिया था, क्योंकि तीनों लिस्ट का पहले एलिमेंट को पॉइंट कर रहा था, आई जे और के, है ना, ठीक है। और लिस्ट का इंडेक्स क्या है, लिस्ट का इंडेक्स है जीरो वन टू, है ना, ये लिस्ट का इंडेक्स है जीरो वन टू। और उस लिस्ट में जीरोथ इंडेक्स पे जो एलिमेंट है, उस लिस्ट में जो जीरोथ इंडेक्स पे जो एलिमेंट है, उस लिस्ट में जो जीरोथ इंडेक्स का एलिमेंट है उसको रिप्रेजेंट कर रहा है ये, ठीक है। तो ये ऊपर वाला जो इंडेक्स है वो लिस्ट का इंडेक्स है, और नीचे वाला क्या, उस लिस्ट में जिस इंडेक्स में एलिमेंट प्रेजेंट है वो इंडेक्स है। यहाँ तक क्लियर है, ओके। इसके बाद मैंने क्या बोला था कि भाई इसके बाद मुझे इटरेट करना है इस अरे में, ठीक है, और मुझे निकालना क्या है, मिनिमम एलिमेंट निकालना है। मिनिमम एलिमेंट निकाल लेंगे और उसका इंडेक्स ऑब्वियस है, यहाँ से पता कर लेंगे कि इन तीनों में से मिनिमम एलिमेंट कौन था।
यहाँ पर ज़ीरो लिख देते हैं, इंडेक्स है वो। इन तीनों में मिनिमम एलिमेंट कौन था? इंडेक्स ज़ीरो में फोर था, ज़ीरो था, फाइव था। मैं यहाँ पर ऐसे ही लिख देता हूँ कमेंट में, फोर, ये ज़ीरो था, ये फाइव था। जो भी मिनिमम एलिमेंट रहा होगा उसका मिनिमम एलिमेंट का वैल्यू यहाँ पर स्टोर होगा, उसका इंडेक्स भी स्टोर करेंगे, मिनिमम एलिमेंट का इंडेक्स, ठीक है, इंडेक्स भी स्टोर कर लेंगे। सिमिलरली मैक्सिमम एलिमेंट और मैक्सिमम एलिमेंट का इंडेक्स, ठीक है, यहाँ तक क्लियर है? ओके, अब याद करो मैं क्या बोलता, रेंज कैसे डिफाइन करते थे? मिनिमम एलिमेंट को चुन ले और मैक्सिमम एलिमेंट को चुन ले, ये रेंज डिफाइन करता था, मिनिमम एलिमेंट और मैक्सिमम एलिमेंट। तो आपका रेंज मिल गया और आप कंपेयर करते चलो कि आपके पास ऑलरेडी जो रेंज है उससे बेटर है क्या, ये बेटर है तो अपडेट कर लेना, ठीक है, यहाँ तक क्लियर है। उसके बाद और रेंज को और छोटा करने के लिए याद करो क्या करते थे, जो मिनिमम एलिमेंट है उसको पकड़ते थे, जो मिनिमम एलिमेंट है उसको पकड़ते थे। मान लेते मिनिमम एलिमेंट बीस है मेरा, उसको पकड़ा और बीस का इंडेक्स क्या था, जे था, ठीक है, और जे किस लिस्ट में था, इस लिस्ट में था, वन वाले लिस्ट में, ठीक है, उसके इंडेक्स को बढ़ा के नेक्स्ट एलिमेंट पर जाते थे। यहाँ तक क्लियर है। तो यहाँ पर भी हमें वही करना चाहिए कि मिनिमम एलिमेंट का हमें इंडेक्स पता होना चाहिए, ठीक है, तो और मैक्सिमम एलिमेंट का इंडेक्स पता करने से कोई फ़ायदा ही नहीं है। तो मैक्सिमम एलिमेंट का इंडेक्स वाला वेरिएबल मैंने ऐसे ही लिख दिया था, इसको मैं हटा दे रहा हूँ, ठीक है, ओके। तो मेरे पास मिनिमम एलिमेंट का इंडेक्स तो है ही, है ना, तो मैं मिनिमम एलिमेंट का इंडेक्स पे जाऊँगा, ये मान लेते मेरा मिनिमम एलिमेंट ये था और उस पर प्लस प्लस कर दूंगा और देख लूँगा कि कहीं आउट ऑफ बाउंड नहीं होना चाहिए। प्लस प्लस करने पर जे यहाँ पर आ गया, ठीक है, और फिर मैं अपने इसको लिस्ट को अपडेट कर दूंगा कि अब जो मिनिमम एलिमेंट का जो इंडेक्स था वो अब किसको पॉइंट कर रहा है, इंडेक्स नंबर वन को पॉइंट कर रहा है, इसको अपडेट कर दूंगा। ये अपडेट करता रहूँगा, करता रहूँगा और मैं अपना रेंज भी निकालता रहूँगा, निकालता रहूँगा। एट एनी मोमेंट अगर कोई भी एक लिस्ट आउट ऑफ बाउंड हो गया, चाहे ये चाहे ये चाहे ये, तो मैं उसी वक्त ब्रेक कर दूंगा, ठीक है। और हाँ, आपको ये याद होना चाहिए कि ये वाला इंडेक्स जो है ये किस लिस्ट का इंडेक्स है, इस लिस्ट का इंडेक्स है, और क्या इंडेक्स, ये वाला लिस्ट जो इंडेक्स नंबर वन पर है हमारे इस पे, ये जो हमारा इनपुट दे रखा है इसमें ज़ीरोथ इंडेक्स पर ये वाला लिस्ट है, फर्स्ट इंडेक्स पर ये वाला लिस्ट है, सेकंड इंडेक्स पर ये वाला लिस्ट है, ठीक है। यहाँ तक क्लियर है। बस इतना ही सा काम करना था और ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। बट अभी से ही मैं आपको एक हिंट देता हूँ, वीडियो पॉज करके ज़रूर से ट्राई मारना। आपको याद है यहाँ पर आपका सबसे बड़ा पेन क्या है कि बार बार आप इस पर इटरेट मारते हो और बार बार इसका मिनिमम और मैक्सिमम एलिमेंट निकालते हो। तो आप आ, क्या तरीका है जिससे आप आराम से मिनिमम एलिमेंट निकाल सको या मैक्सिमम एलिमेंट निकाल सको, क्या तरीका, कोई तो तरीका होगा, ठीक है। तो एक डेटा स्ट्रक्चर है जो हेल्प कर सकता है मेरा मिनिमम या मैक्सिमम एलिमेंट को ओ वन टाइम में निकालने में। कौन है वो डेटा स्ट्रक्चर? हीप। आराम से आप मिनिमम एलिमेंट या मैक्सिमम एलिमेंट निकाल सकते हो ओ वन टाइम में। तो देखेंगे उस अप्रोच पर भी आएंगे, बट पहले इसका कोड करते हैं, स्टोरी टू कोड करके इसको फिनिश करते हैं। तो चलो इसका कोड करते हैं। सबसे पहले मैंने क्या निकाल लिया, कितने लिस्ट्स हैं मेरे इस नम्स में, k is equal to nums dot size. फिर मैंने बोला था कि मैं क्या करूँगा, एक वेक्टर ऑफ इंट ले लेता हूँ, इसका नाम वेक रख देते हैं और इसका साइज़ के है। स्टार्टिंग में हर लिस्ट का जीरोथ इंडेक्स को मैं पॉइंट कर रहा हूँ, ठीक है, यहाँ तक क्लियर है, ओके। और हमें रिजल्ट जो रिटर्न करना वो एक वेक्टर में रिटर्न करना है, ठीक है। तो वेक्टर ऑफ इंट बना देते हैं। ये जो मेरा रिजल्ट रेंज होगा, ठीक है, उसमें इसको मैं अभी डिफाइन कर लेता हूँ। इसका कंस्ट्रेंट दे रखा है माइनस टेन का पावर फाइव से लेकर माइनस प्लस टेन का पावर फाइव, तो इसमें मैं ये डाल देता हूँ, एकदम आउट ऑफ बाउंड वाले डाल देता हूँ, माइनस टेन का पावर सिक्स डाल देता हूँ, छः, और टेन का पावर सिक्स डाल देता हूँ, छः, ठीक है। अब इसको अपडेट करते रहेंगे रिजल्ट रेंज, ठीक है। ये मेरा क्या है, ए कॉमा बी है, है ना, ए कॉमा बी को रिप्रेजेंट कर रहा है, रेंज को रिप्रेजेंट कर रहा है ये। यहाँ तक क्लियर है, ओके। अब मैंने क्या बोला था कि हम वाइल ये अपना जो ये जो वेक्टर है, है ना, अभी इस वेक्टर का साइज़ के है, मतलब के लिस्ट को रिप्रेजेंट कर रहा है, और हर लिस्ट में जीरोथ इंडेक्स है, कुछ ऐसा ही है, है ना, हर लिस्ट का जीरोथ इंडेक्स को पॉइंट कर रहा है। तो सबसे पहले हर आ, का एक मिनिमम वैल्यू निकालना और मैक्सिमम वैल्यू निकालना है, ठीक है। तो इंट क्या करें, करंट मिनिमम वैल्यू या फिर min element is equal to int max ले लेते हैं, int max element is equal to int min ले लेते हैं, ठीक है। और याद करो इंडेक्स भी चाहिए होता था ना, इंट मिनिमम एलिमेंट का लिस्ट इंडेक्स किस लिस्ट में वो प्रेजेंट है, ठीक है। इसको अभी कोई भी वैल्यू असाइन कर दो, जीरो असाइन कर देते हैं इसमें, ठीक है। अब देखो ध्यान दो, for int i is equal to zero, i is less than k, i plus plus, ठीक है। इंट लिस्ट इंडेक्स मेरा क्या है, ये आई है, और इंट एलिमेंट इंडेक्स क्या है, वो मेरा वेक ऑफ आई है, और इंट मेरा एलिमेंट क्या है, करंट एलिमेंट क्या है, आ, कैसे निकालोगे, नम्स ऑफ लिस्ट इंडेक्स, ये आपका लिस्ट इंडेक्स है, और इस लिस्ट इंडेक्स पे एलिमेंट का इंडेक्स क्या है, ये है, है ना, तो आपको एलिमेंट मिल जाएगा। यहाँ तक क्लियर है, ओके। अब बस आपको यही चेक करना है कि जो आपका करंट एलिमेंट है, यानी कि ये वाला, कहीं ये छोटा तो नहीं आपके मिनिमम एलिमेंट से, तो ऑब्वियसली आपको अपडेट करना पड़ेगा, minimum element will be equal to element, ठीक है। और मिनिमम एलिमेंट का लिस्ट इंडेक्स को अपडेट करना पड़ेगा। मिनिमम एलिमेंट का लिस्ट इंडेक्स क्या हो जाएगा, अभी जो आपका लिस्ट इंडेक्स निकल कर आया है ये आई हो जाएगा, है ना। क्या है, लिस्ट इंडेक्स, ये है ना, ये वाला लिस्ट इंडेक्स, यहाँ तक क्लियर है। और आपको मैक्सिमम एलिमेंट भी का भी ट्रैक रखते जाना है। इफ़ जो करंट एलिमेंट है वो ग्रेटर देन मैक्स एलिमेंट हुआ, तो ऑब्वियस सी बात है max element will be equal to element. यहाँ तक क्लियर है। या तो इसको एक लाइन में भी आप चेंज कर सकते हो, max element is equal to max of max element comma element, एलिमेंट, ठीक है, यहाँ तक क्लियर है। ओके, जैसे ही आपने फॉर लूप लगाया और आपको मिनिमम और मैक्सिमम एलिमेंट मिल गया, मतलब आपको रेंज मिल गया, और क्या आपको रेंज मिल गया। रेंज क्या होता था? Minimum element and maximum element, यही होता था रेंज, ठीक है। तो हम बस ये चेक कर लेंगे कि अभी जो max element minus min element है, अगर वो छोटा निकल आया, जो भी आपका रिजल्टेंट रेंज का डिफरेंस है बी माइनस ए है ना, रिजल्टेंट रेंज का वन इंडेक्स में बी था माइनस यहाँ ए था, अगर उससे छोटा निकल आया तो ऑब्वियस आपको अपडेट करना चाहिए। रिजल्टेंट रेंज का zero will be equal to min element और इसका इंडेक्स वन में क्या डाल देंगे, मैक्स एलिमेंट। यहाँ तक क्लियर है? ओके, तो आपका रेंज अपडेट हो जाएगा। उसके बाद मैंने आपको क्या बोला था कि जो मिनिमम एलिमेंट है, now shorten this range by moving min element index, ठीक है। तो कैसे करते थे, तो याद करो इसके में ऐसे निकाल देते हैं, next index will be equal to जो भी मेरा मिनिमम एलिमेंट है, है ना, वो किस लिस्ट में, किसी भी जिस लिस्ट में भी था उस लिस्ट का कौन सा इंडेक्स था वो कहाँ से निकालोगे, इस वेक्टर से निकाल लो। मिनिमम एलिमेंट का लिस्ट इंडेक्स जो भी था उस पर जो भी वैल्यू रहा होगा वो उस लिस्ट का इंडेक्स होगा। तो नेक्स्ट इंडेक्स कैसे निकालोगे, प्लस वन कर दो उस पर, ठीक है। यहाँ तक क्लियर है। और बस यहाँ पर ये चेक कर लो कि अगर, अगर आपका ये जो नेक्स्ट इंडेक्स है वो अगर ग्रेटर देन या फिर equal to nums of minimum element list index का साइज़ कि अगर बराबर निकल आया, ठीक है, या तो उससे बड़ा निकल आया, तो आप यहाँ पर ब्रेक कर दो, ठीक है। और ब्रेक अगर नहीं होता तो ठीक है, अच्छी बात है, हम इसको अपडेट कर देते हैं। Vector of minimum element list index में जाके नेक्स्ट इंडेक्स को अब अपडेट कर देंगे, है ना। वहाँ पर अभी अब जो भी मेरा नया इंडेक्स है वो अब यहाँ पर हमने अपडेट कर दिया इससे, ठीक है। अब याद करो ये चलता कब तक रहेगा, ये कब तक चलता रहेगा, जब तक मैं ये ब्रेक ना लगा दूँ। तो एक काम करते हैं, ये सब कुछ होता रहेगा, वाइल ट्रू में डाल देते हैं इसको, ये सब कुछ होता रहेगा और एक समय ब्रेक हो जाएगा जब हम कोई भी एक लिस्ट एग्जॉस्ट कर देंगे, ठीक है। और इसको हम ये कर देते हैं, इंडेंट कर देते हैं हम लोग, और लास्ट में क्या करना है, रिटर्न रिजल्ट रेंज रिटर्न कर देना है। ठीक है, रन करके देखते हैं। We should be able to pass all the test cases. Minimum element list index, क्या गलती है लाइन नंबर थर्टी फाइव में, minimum element list index. Okay, यहाँ स्पेलिंग गलत कर दिया मैंने। Let's see, indeed yes, submit करके देखते हैं। ओके, एक्सेप्ट तो हो गया, बट ऑब्वियस है काफ़ी टाइम लगा है, एफिशिएंट सोल्यूशन नहीं है बहुत ज़्यादा। अब आ जाते हैं इसके ऑप्टिमल अप्रोच पर। अब देखो ध्यान से, हीप कैसे, पहले तो आपको ये समझ में आ चुका होगा कि हीप ही क्यों रेस्क्यू कर रहा है मुझे, क्योंकि मुझे मिनिमम या मैक्सिमम एलिमेंट ओवन टाइम में चाहिए था और मुझे ज़्यादा फिक्र मिनिमम एलिमेंट का, क्योंकि याद करो मुझे मिनिमम एलिमेंट का इसका इंडेक्स भी चाहिए होता था, है ना, और वो किस लिस्ट को में प्रेजेंट है वो भी चाहिए होगा, ऑब्वियस सी बात है। तो मिनिमम एलिमेंट मान लेते हैं आपका ये था, ये वाला, तो वो किस इंडेक्स पर है और वो किस लिस्ट पर है, तभी तो उस लिस्ट पे आप जाते। मान लेते हैं लिस्ट वन है तो आप लिस्ट नंबर वन पर गए, उसका इंडेक्स नंबर वन है तो इंडेक्स नंबर वन पर गए, तब आपको वो एलिमेंट मिला। तो आपको ये तीन इन्फॉर्मेशन चाहिए कि वैल्यू क्या है उसका, जो भी मेरा एलिमेंट है उसका वैल्यू क्या है, जो मेरा मिनिमम एलिमेंट है उसका वैल्यू क्या है, ज़ीरो था, उस मिनिमम एलिमेंट का इंडेक्स क्या था, वन था और या फिर ज़ीरो था, जो भी था, और वो किस लिस्ट को में प्रेजेंट था, मतलब लिस्ट का इंडेक्स है ना, याद करो यहाँ पर वन था, ये वन था, ठीक है। तो मिनिमम एलिमेंट की इतनी सारी जानकारी चाहिए मुझे, तो मैं क्या करूँगा ना, एक मिन हीप ले लूँगा, एक मिन हीप ले लूँगा और उस मिन हीप में तीन चीज़ें स्टोर करूँगा, हर एक एलिमेंट के लिए तीन चीज़ें स्टोर करूँगा। पहला कि भाई वैल्यू क्या है उसका, उस मिनिमम एलिमेंट का, ठीक है। दूसरा कि भाई वो लिस्ट कौन सा लिस्ट में प्रेजेंट है, तो लिख देता हूँ लिस्ट इंडेक्स। तीसरा उस लिस्ट में कौन से इंडेक्स पर है, ठीक है, तो उसका क्या नाम देते हैं, I D x दे देते हैं, ठीक है। यही तीन चीज़ चाहिए ना आपको किसी भी एलिमेंट को ढूंढने के लिए कि भाई वो हमारे इस इंटायर अरे में किस लिस्ट में है, उसका इंडेक्स आपको पता है, ठीक है, और उस लिस्ट में किस इंडेक्स पर है, ठीक है, और उसकी वैल्यू क्या है। यही तीन चीज़ आपको हेल्प कर सकती है किसी भी एलिमेंट को आइडेंटिफाई करने में। यहाँ तक क्लियर है? तो ये तो समझ में आ गया कि मिन हीप से ये चीज़ पता चल जाएगा, बट याद करो आपको मैक्स एलिमेंट भी तो चाहिए था, तो मैक्स एलिमेंट के लिए क्या मैक्स हीप मेंटेन करके रखोगे? नहीं, आप एक वेरिएबल से भी मेंटेन करके रख सकते हो। देखो ना, मैक्स एलिमेंट है ना, बस आपको एलिमेंट की ही जानकारी चाहिए ना, तो आगे एक वेरिएबल लेके रख लेना ताकि उस पर आप उसका ट्रैक रख सको। मान के चलते हैं आपका मैक्स एलिमेंट जो है, स्टार्टिंग में याद करो इन तीनों को जब आप फिल कर रहे होगे, याद करो इस इनपुट का पहला तीन एलिमेंट आपको डालना पड़ेगा ना हीप में, ये चार को, ये ज़ीरो को और ये पाँच को। तो हीप में जब डालोगे तो यहाँ पर मैं लिख देता हूँ चार ज़ीरो और पाँच था ना, पहला वैल्यू क्या था, चार था, आ, दूसरा वैल्यू ज़ीरो था, तीसरा वैल्यू पाँच था। तो मिनिमम हीप है तो ये रीअरेंज हो जाएगा, सबसे टॉप पर क्या आ जाएगा, ज़ीरो, उसके बाद आ जाएगा चार, उसके बाद क्या आ जाएगा पाँच, ठीक है। और ये लोग किस लिस्ट में है, ये लिस्ट नंबर वन में था, ये लिस्ट नंबर ज़ीरो इंडेक्स वाले पे था और ये लिस्ट नंबर टू वाले इंडेक्स पर था, ठीक है। और ये लोग खुद किस इंडेक्स पर है, ये लोग खुद जीरोथ इंडेक्स पर थे। यही तीन इन्फॉर्मेशन चाहिए आपको, राइट। और जब आप मिनी हीप में इन तीनों को आप डालोगे तो करंट मैक्स एलिमेंट को इसी वक्त ट्रैक कर लेना कि मैक्स एलिमेंट कौन है। मैक्स एलिमेंट आपका कौन है, फाइव है, ठीक है। तो अब आप हीप से प्रोसेस करना स्टार्ट करना, मिनी हीप से आपने प्रोसेस किया, सबसे टॉप पे सबसे मिनिमम एलिमेंट आपको मिल जाएगा। मिनिमम एलिमेंट क्या मिल गया, ज़ीरो, और लिस्ट का इंडेक्स क्या है, वन, और मिनिमम एलिमेंट का इंडेक्स क्या है, वो है ज़ीरो। आपने इसको पॉप कर दिया, ठीक है, तो ये पॉप हो गया, ठीक है। अब जब ये पॉप हो गया तो आपको रेंज तो आराम से मिल गया ना, minimum element comma maximum element zero comma five, तो रेंज तो आपको मिल गया। अभी भी आप वही काम कर पा रहे हो जो आप पहले वाले, इससे पहले वाले अप्रोच में वेक्टर के थ्रू कर पा रहे थे, बट यहाँ पर क्या है कि आपको मिनिमम एलिमेंट ईजिली मिल जाएगा ओ ऑफ वन टाइम में, आपको इटरेट नहीं करना पड़ रहा है, ठीक है। यहाँ तक क्लियर है, ओके। अब देखो ध्यान देना, अभी आपको मिनिमम एलिमेंट और मैक्सिमम एलिमेंट से आपको रेंज तो पता चल गया जीरो कॉमा फाइव, ठीक है। अब आपको याद करो जीरो कॉमा फाइव आपको मिला तो आपको जो मिनिमम एलिमेंट था उसको आपको बढ़ा के चेक करना पड़ता था आगे। तो कैसे चेक करते थे, मिनिमम एलिमेंट का इंडेक्स क्या है देखो तो ये है ना आई डी एक्स, तो I D X plus one करोगे नेक्स्ट एलिमेंट पे जाने के लिए, है ना। तो आप सबसे पहले ये चेक कर लेना कि I D X plus one जो है कहीं वो आउट ऑफ बाउंड तो नहीं हो रहा। तो आप ऐसे चेक कर लेना I D X plus one must be less than जो भी मेरा इनपुट है नम्स, कौन सा लिस्ट था, लिस्ट इंडेक्स से निकाल लेंगे, डॉट साइज, कि उस लिस्ट में जितने भी एलिमेंट्स है, है ना, इंडेक्स उसको आउट ऑफ बाउंड नहीं होना चाहिए। तो I D X plus one से नेक्स्ट एलिमेंट मिल जाएगा मुझे, ठीक है। और अगर लेस, अगर आउट ऑफ बाउंड नहीं है तो नेक्स्ट एलिमेंट निकाल लेंगे, next element is equal to nums of कौन सा लिस्ट था, लिस्ट इंडेक्स से निकाल लेंगे, ठीक है। इंडेक्स कौन सा है, I D X plus one, ठीक है। नेक्स्ट एलिमेंट निकल गया और आपको प्रायोरिटी क्यू में इसको पुश करना पड़ेगा, पी क्यू डॉट पुश। क्या क्या पुश करोगे, जो वैल्यू है, नेक्स्ट एलिमेंट वैल्यू है, कॉमा ये किस लिस्ट का इंडेक्स है, लिस्ट, लिस्ट का इंडेक्स क्या है, ये हो गया, और I D X plus one इसका उस लिस्ट में इंडेक्स था, ठीक है। और मैंने आपको क्या बोला था, इसी वक्त आप करंट मैक्स को भी अपडेट करते रहना, जो भी मेरा करंट मैक्स एलिमेंट है, क्या था वेरिएबल का नाम, मैक्स एलिमेंट, Max element will be equal to maximum of max element comma अभी जो नेक्स्ट एलिमेंट आया है जस्ट कंपेयर करते रहना तो देखो आपको मैक्स एलिमेंट का भी ट्रैक रखा रहेगा हर वक्त, ठीक है। और अभी आपने किसको पुश किया, नेक्स्ट एलिमेंट को, तो इंडेक्स नंबर जीरो के बाद इंडेक्स नंबर वन आएगा, ठीक है। तो किसको पुश करोगे, इस जीरो के बाद ये नाइन आएगा ना, नाइन, तो नाइन को डाल दूंगा मैं यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ पर नाइन आ जाएगा। ये ये लिस्ट इंडेक्स वन पर था और ये इसका इंडेक्स क्या है, इंडेक्स वन है, ठीक है। और मैक्सिमम एलिमेंट अपडेट हो जाएगा। अब मेरा मैक्सिमम एलिमेंट कौन हो गया, आप देखो तो नाइन हो गया। और मिनिमम एलिमेंट कौन हो जाएगा, ये हीप के जो टॉप पर है। फिर से आप इसको पॉप करना, मिनिमम एलिमेंट फोर हो गया, लिस्ट इंडेक्स ज़ीरो है और उसका इंडेक्स ज़ीरो है, ठीक है। फिर से वही चीज़ करना, रिपीट करना है इसको, दैट्स इट. हमने क्या किया, बस वेक्टर को हटा के एक मिन हीप ले आए, और मिन हीप में ये तीन चीज़ ही की ही क्यों की ज़रूरत पड़ी वो अभी आपको दिख गया होगा, ठीक है। डायरेक्टली अगर आपको कोई बोलता है कि भाई एक मिन हीप ले ले और मिन हीप में ये तीन चीज़ स्टोर कर ले, तो भाई उससे आप नहीं सीख पाओगे ज़्यादा कुछ। आपको क्यों मिन हीप लेना पड़ा और क्यों मिन हीप में इन तीनों चीज़ों की इन्फॉर्मेशन ज़रूरत पड़ी। वैल्यू, क्या तीन चीज़ है, वैल्यू, वो किस लिस्ट पर था और उस लिस्ट में कौन से इंडेक्स पर था, इन तीनों चीज़ों का आपकी जहाँ ज़रूरत पड़ रही है, ठीक है, है ना। हर चीज़ के पीछे रीज़न होता है और आपको रीज़न पता होना चाहिए। अब इससे देखो फ़ायदा क्या हुआ कि आप प्रायोरिटी, मतलब आप सारे एलिमेंट्स पे तो रेट मार रहे हो तो उसके लिए एन तो लगेगा ही टाइम कॉम्प्लेक्सिटी, बट मिनिमम निकालने के लिए आपको ओ वन टाइम लग रहा है, सिर्फ ओ वन टाइम, कांस्टेंट टाइम में निकाल पा रहे हो। लेकिन हाँ, हीप में आप पुश कर रहे हो, हीप से पॉप कर रहे हो तो लॉग ऑफ के लगेगा, है ना। लॉग ऑफ के क्यों, क्योंकि हीप का साइज मैक्सिमम के ही रहेगा, इससे ज़्यादा नहीं बढ़ेगा, है ना। तो एन लॉग के आपका टाइम कॉम्प्लेक्सिटी हो जाएगा, ठीक है। याद करो कितना इंप्रूवमेंट हो गया हमारा, पहले एन के था, अब एन लॉग के हो गया। तो चलो सिंपल सा स्टोरी था ये भी, इसको कोड में कन्वर्ट करते हैं और इस प्रॉब्लम को फिनिश करते हैं। तो अब चलो अपने ऑप्टिमल अप्रोचेस को कोड कर लेते हैं। तो मैंने क्या बोला था कि मिन हीप लेंगे और उसमें तीन चीज़ हमें स्टोर करना पड़ेगा, राइट। एलिमेंट स्टोर करना पड़ेगा, वो एलिमेंट किस लिस्ट में उसका इंडेक्स स्टोर करना पड़ेगा, और एलिमेंट का इंडेक्स क्या है, एलिमेंट I D x है ना। तो इसको I D x मान लेते हैं, I D x, ठीक है। ये तीन चीज़ स्टोर करना, तो इसको आप या तो pair of int, pair of pair में स्टोर कर सकते हो, int pair of int comma int, ऐसे कर सकते हो। बट ये थोड़ा कॉम्प्लेक्स लगता है, इसलिए मैं क्या करता हूँ कि इसको नॉर्मल एक वेक्टर में स्टोर कर लेता हूँ, वेक्टर ऑफ इंट, उसमें तीन वैल्यू रहेंगे, A comma B comma C, ये तीनों चीज़ स्टोर रहेगा, एलिमेंट, लिस्ट इंडेक्स और इंडेक्स, ठीक है। तो मैं प्रायोरिटी क्यू बना लेता हूँ जिसमें वेक्टर स्टोर करेंगे, प्रायोरिटी क्यू, इसमें क्या स्टोर करना है, वेक्टर ऑफ इंट स्टोर करना है। तो याद करो अगर इंट स्टोर करना होता तो ऐसे डिफाइन करते थे, इंट वेक्टर ऑफ इंट और ग्रेटर इंट, क्योंकि मुझे मिन हीप बनाना है। तो प्रायोरिटी क्यू ऐसे डिफाइन करते थे अगर इसमें सिर्फ इंटीजर स्टोर करना होता था। बट इस बार इंटीजर नहीं स्टोर कर रहे हैं, पूरा का पूरा एक वेक्टर स्टोर कर रहे हैं। तो जहाँ जहाँ इंट लिखा हुआ वहाँ वहाँ वेक्टर ऑफ इंट लिख दो। जैसे यहाँ पर इंट लिखा तो यहाँ पर मैंने वेक्टर ऑफ इंट लिख दिया, वेक्टर ऑफ इंट लिख दिया। यहाँ पर अंदर में इंट लिखा है तो इसके अंदर वेक्टर ऑफ इंट लिख दो, वेक्टर ऑफ इंट लिख दिया।
ठीक है, यहाँ पर भी इंट यहाँ लिखा है तो यहाँ पर भी वेक्टर ऑफ इंट लिख दिया। ठीक है, यहाँ तक क्लियर है? ओके, इसके बाद हम क्या करते हैं कि करंट मैक्स एलिमेंट है ना, या तो फिर नॉर्मल वेरिएबल रखते हैं, मैक्स एल रखते हैं। ठीक है, max element is equal to int min रख लेते हैं अभी के लिए। ठीक है, और याद करो मिन हीप में शुरू के के एलिमेंट्स डाल देते हैं, फ-, अ, हर, हर लिस्ट से एक एक एलिमेंट। ठीक है, for int I is equal to zero, I is less than K I plus plus. ठीक है, तो पी क्यू डॉट पुश सबसे पहला एलिमेंट, मतलब सबसे पहला वैल्यू क्या था, नम्स ऑफ इंडेक्स आई का जीरोथ जो इंडेक्स में जो वैल्यू है वो डाल रहे हैं। किस लिस्ट में है ये, लिस्ट का इंडेक्स क्या है, आई एथ है। ठीक है, और, और उस लिस्ट में कौन सा इंडेक्स है, जीरोथ इंडेक्स है। यहाँ तक क्लियर है। और मैक्स एलिमेंट को अपडेट करते रहेंगे, maximum of max element comma, uh, nums of I comma zero. यहाँ तक क्लियर है। तो मैक्स एलिमेंट मेरा अपडेट होता रहेगा। ओके, इसके बाद वही है vector of, uh, int result range मेरा वही होगा, माइनस ऑफ, uh, टेन का पावर सिक्स प्लस ऑफ टेन का पावर सिक्स। यहाँ तक क्लियर है। इसके बाद नॉर्मल जब तक प्रायोरिटी क्यू मेरा खाली नहीं होता, not of P Q dot empty, ठीक है, जब तक प्रायोरिटी क्यू खाली नहीं होता तब तक हम लोग ये करते रहेंगे। और सबसे पहले मैंने क्या बोला था कि वेक्टर ऑफ इंट करंट निकाल लेते हैं कि जो करंट है वो क्या है, पी क्यू डॉट टॉप है, पी क्यू डॉट पॉप कर दिया उसको। ठीक है, अब int element will be equal to क्या होगा, current of zero, int list I D X क्या होगा मेरा, current of one, int I D X क्या होगा, मतलब जो एलिमेंट का इंडेक्स है वो करंट ऑफ टू। तो ये तीन चीज़ मैंने निकाल दी है ना। अब आप आराम से आपको ये पता चल चुका है कि इसका रेंज क्या होगा, आपको मिनिमम एलिमेंट पता है और मैक्सिमम एलिमेंट पता है। ठीक है, ये आपका मिनिमम एलिमेंट है क्योंकि हीप के टॉप से निकला है ये। ठीक है, तो आप डायरेक्टली ये चेक कर लो कि क्या मेरा जो करंट रेंज है, यानी कि मैक्स एलिमेंट माइनस इसका वैल्यू एलिमेंट ना करके मिनिमम एलिमेंट डाल देते हैं ना, मिन एलिमेंट ज़्यादा सही रहेगा। Max element minus min element, अगर ये लेस देन या फिर सॉरी ये अगर आ, ग-, हाँ लेस देन हुआ मेरा, अ, जो ऑलरेडी मेरे रेंज में स्टोर कर रखा है वन माइनस, अ, ज़ीरो, ठीक है, तो ऑब्वियस बात है मुझे अपडेट कर देना चाहिए, तो इसका ज़ीरो में मिन एलिमेंट डाल दो और इसके वन में मैक्स एलिमेंट डाल दो। यहाँ तक क्लियर है? ओके, इसके बाद मैंने आपको क्या बोला था कि चलो ठीक है ये रेंज तो निकल गया, अब मुझे बेटर आंसर चाहिए, राइट। तो बेटर आंसर के लिए मैं क्या करूँगा, shorten sorry, Decrease the range from minimum side, ठीक है। इफ़, तो याद करो नेक्स्ट इंडेक्स कैसे निकालेंगे, करंट एलिमेंट का जो इंडेक्स था वो आई डी एक्स था ना, तो डायरेक्टली ऐसे चेक कर लो, I D X plus one क्या है, नेक्स्ट इंडेक्स होगा। It must be less than nums of a list, ये था उसका I D X dot size, है ना, ऑब्वियस सी बात है, उससे छोटा होना चाहिए वरना आउट ऑफ बाउंड हो जाएगा। तो अगर छोटा है तो नेक्स्ट वैल्यू निकाल लो, नेक्स्ट वैल्यू क्या होगा मेरा, या next element will be equal to nums of list I D X, उस पे मेरा I D X plus one वाला एलिमेंट, ठीक है, और पी क्यू डॉट पुश कर देंगे। क्या क्या पुश करते थे, एलिमेंट को पुश करते थे, नेक्स्ट एलिमेंट मेरा ये है, उसका लिस्ट इंडेक्स ये है और उसका इंडेक्स ये है, I D X plus one, ठीक है। और करंट मैक्स को अपडेट करते रहेंगे, या फिर जो भी है मेरा मैक्स एलिमेंट, मैक्स एल है ना, is equal to maximum of max L comma जो भी मेरा नेक्स्ट एलिमेंट है। यहाँ तक क्लियर है, ओके। और अगर ऐसा नहीं है, मतलब पक्का ये वाला लिस्ट मेरा ख़त्म हो चुका है, तो मैं इधर ही ब्रेक कर दूंगा। और जैसे ही ब्रेक किया, बाहर निकल के हमें क्या करना है, रिटर्न, अ, जो भी मेरा रिजल्ट रेंज है वो रिटर्न करना है। रन करके देखते हैं, we should be able to pass all the test cases. Indeed yes. कोई भी डाउट होता है raise in the comment section. काफ़ी अच्छा प्रॉब्लम था, ज़रूर से रिवाइज करना। It's a very famous problem and very good problem. See you in the next video. Thank you.